भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म 31 अक्टूबर 1875 को हुआ था। वे वास्तव में भारतीय जनमानस अर्थात किसान की आत्मा थे। Sardar Patel बर्फ़ से ढके एक ज्वालामुखी थे। वे नवीन भारत के निर्माता थे। भारत की स्वतंत्रता संग्राम में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। Sardar Patel का जन्म नाडियाद, गुजरात में एक पाटीदार कृषक जमींदार परिवार में हुआ था। वे झवेर भाई पटेल एवं लदवा की चौथी संतान थे। सोम भाई, नरसिंह भाई और विट्ठल भाई उनके अग्रज थे। उनकी शिक्षा मुख्यतः स्व अध्याय से हुई। लंदन जाकर उन्होंने बैरिस्ट्री की पढ़ाई की और वापस आकर अहमदाबाद में वकालत करने लगे। महात्मा गांधी के विचारों से प्रेरित होकर उन्होंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। स्वतंत्रता आंदोलन में Sardar Patel का सबसे पहला और बड़ा योगदान खेड़ा संघर्ष में हुआ। गुजरात का खेड़ा खंड उन दिनों भयंकर सूखे की चपेट में था। किसानों ने अंग्रेज़ सरकार से भारी कर में छूट की मांग की। जब ये स्वीकार नहीं किया गया तो Sardar Patel ने किसानों का नेतृत्व किया और उन्हें कर न देने के लिए प्रेरित किया। अंत में सरकार झुकी और उस वर्ष करों में राहत दी गई। ये Sardar Patel की पहली सफलता थी। बारदोली सत्याग्रह की ज़िम्मेदारी भी सरदार वल्लभ भाई पटेल को सौंपी गई थी। वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में इस आंदोलन का असर सरकार पर हुआ और वायसराय की सलाह पर मुंबई सरकार ने लगान के आदेश को रद्द करने की घोषणा करते हुए सभी किसानों की भूमि तथा जानवरों को लौटाने का सरकारी फरमान जारी किया। गिरफ़्तार किए गए किसानों को रिहा कर दिया गया। इस आंदोलन की सफलता के उपलक्ष्य में 11 और 12 अगस्त को विजय दिवस मनाया गया, जिसमें वल्लभ भाई पटेल की सूझबूझ की प्रशंसा की गई। इसी आंदोलन की सफलता पर एक विशाल सभा में गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि से सम्मानित किया, जिसके बाद वल्लभ भाई पटेल Sardar Patel के नाम से प्रसिद्ध हुए। देसी रियासतों को भारत में मिलाने का साहसिक कार्य Sardar Patel के प्रयासों से ही संभव हो सका। जब 15 अगस्त 1947 को भारत परतंत्रता की बेड़ियों से आज़ाद हुआ तो उस समय लगभग पाँच यानी 562 देशी रियासतें थीं, जिन पर ब्रिटिश सरकार का हुकूमत नहीं था। उनमें से जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर को छोड़कर अधिकतर रियासतों ने स्वेच्छा से भारत में अपने विलय की स्वीकृति दे दी। जूनागढ़ का नवाब जूनागढ़ का विलय पाकिस्तान में चाहता था।
नवाब के इस निर्णय के कारण जूनागढ़ में जन विद्रोह हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप नवाब को पाकिस्तान भाग जाना पड़ा और जूनागढ़ पर भारत का अधिकार हो गया। हैदराबाद का निज़ाम हैदराबाद स्टेट को एक स्वतंत्र देश का रूप देना चाहता था, इसलिए उसने भारत में हैदराबाद के विलय की स्वीकृति नहीं दी। यद्यपि भारत को 15 अगस्त 1947 के दिन स्वतंत्रता मिल चुकी थी, किंतु 18 सितंबर 1948 तक हैदराबाद भारत से अलग ही रहा। इस पर तत्कालीन गृह मंत्री Sardar Patel ने हैदराबाद के नवाब की हेकड़ी दूर करने के लिए 13 सितंबर 1948 को सैन्य कार्यवाही आरंभ की, जिसका नाम ऑपरेशन पोलो रखा गया था। भारत की सेना के समक्ष निज़ाम की सेना टिक न सकी और उन्होंने 18 सितंबर 1948 को समर्पण कर दिया। हैदराबाद के निज़ाम को विवश होकर भारतीय संघ में शामिल होना पड़ा। निसंदेह Sardar Patel द्वारा ये 562 रियासतों का एकीकरण विश्व इतिहास का एक आश्चर्य था, क्योंकि भारत की ये रक्तहीन क्रांति थी। गांधी जी ने Sardar Patel को इन रियासतों के बारे में लिखा था। रियासतों की समस्या इतनी जटिल थी जिसे केवल तुम ही हल कर सकते थे। ये कहना अतिशयोक्ति न होगी कि यदि कश्मीर का निर्णय नेहरू जी के बजाय पटेल के हाथ में होता तो आज भारत में कश्मीर समस्या जैसी कोई समस्या नहीं होती। भारतीय नागरिक सेवाओं यानी आईसीएस का भारतीकरण कर इसे भारतीय प्रशासनिक सेवाएँ में परिवर्तित करना Sardar Patel के प्रयासों का ही परिणाम है। यदि Sardar Patel को कुछ समय और मिलता तो संभवतः नौकरशाही का पूर्ण कायाकल्प हो जाता। उनके मन में किसानों एवं मजदूरों के लिए असीम श्रद्धा थी। वल्लभ भाई पटेल ने किसानों एवं मजदूरों की कठिनाइयों पर अंतर्वेदना प्रकट करते हुए कहा था, दुनिया का आधार किसान और मजदूर पर है, फिर भी सबसे ज़्यादा जुल्म कोई सहता है तो ये दोनों ही सहते हैं, क्योंकि ये दोनों बेजुबान होकर अत्याचार सहन करते हैं। मैं किसान हूँ, किसान के दिल में घुस सकता हूँ, इसलिए उन्हें समझता हूँ कि उनके दुख का कारण यही है कि वे हताश हो जाते हैं और ये मानने लगे हैं कि इतनी बड़ी हुकूमत के विरुद्ध क्या हो सकता है। सरकार के नाम पर एक चपरासी आकर उन्हें धमका जाता है, गालियाँ दे जाता है और बेगार करा लेता है।
किसानों की दयनीय स्थिति से वे कितने दुखी थे, इसका वर्णन करते हुए एक बार उन्होंने कहा था, किसान डर कर दुख उठाए और जालिम की लातें खाए, इससे मुझे शर्म आती है और मैं सोचता हूँ कि किसानों को गरीब और कमज़ोर न रहने देकर सीधे खड़े करूँ और ऊँचा सिर करके चलने वाला बना दूँ। इतना करके मरूँगा तो अपना जीवन सफल समझूँगा। कहते हैं कि यदि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जिद न की होती, राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति पद के लिए तैयार ही न होते। सरदार वल्लभ भाई पटेल की हिम्मत का आलम यह था कि जब सरदार वल्लभ भाई पटेल अहमदाबाद म्युनिसिपैलिटी के अध्यक्ष थे, तब उन्होंने बाल गंगाधर तिलक का बुत यानी प्रतिमा अहमदाबाद के विक्टोरिया गार्डन में विक्टोरिया के स्तूप के समांतर लगवाई थी, जिस पर गांधी जी ने कहा था कि Sardar Patel के आने के साथ ही अहमदाबाद म्युनिसिपैलिटी में एक नई ताकत आई है। मैं Sardar Patel को तिलक का बुत स्थापित करने की हिम्मत बताने के लिए अभिनंदन देता हूँ। सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम में अक्षम शक्ति स्तंभ थे। सरदार वल्लभ भाई पटेल का कहना था कि हर एक नागरिक की ज़िम्मेदारी है कि वह यह अनुभव करे कि उसका देश स्वतंत्र है और उसकी स्वतंत्रता की रक्षा करना उसका कर्तव्य है। हर एक भारतीय को अब ये भूल जाना चाहिए कि वह एक राजपूत है, एक सिख या जाट है। उसे ये याद होना चाहिए कि वह एक भारतीय है और उसे इस देश में हर अधिकार है, पर कुछ जिम्मेदारियाँ भी हैं। उनका सपना था कि भारत एक अच्छा उत्पादक हो और इस देश में कोई भूखा न हो, अन्न के लिए कोई आँसू बहाता हुआ न दिखे। उनका मानना था कि एकता के बिना जनशक्ति शक्ति नहीं है, जब तक उसे ठीक तरह से सामंजस्य में न लाया जाए और एकजुट न किया जाए, और तब यह आध्यात्मिक शक्ति बन जाती है। आत्म त्याग, अनवरत सेवा तथा दूसरों को दिव्य शक्ति की चेतना देने वाला उनका जीवन सदैव प्रकाश स्तंभ की अमर ज्योति रहेगा। Sardar Patel मितभाषी, अनुशासन प्रिय और कर्मठ व्यक्ति थे। उनके व्यक्तित्व में बिस्मार्क जैसी संगठन कुशलता, कौटिल्य जैसी राजनीति सत्ता, राष्ट्रीय एकता के प्रति अब्राहम लिंकन जैसी अटूट निष्ठा थी। अपने अदम उत्साह, असीम शक्ति एवं मानवीय समस्याओं के प्रति व्यवहारिक दृष्टिकोण से उन्होंने निर्भय होकर स्वतंत्र राष्ट्र की प्रारंभिक कठिनाइयों का समाधान अद्भुत सफलता से किया।
राष्ट्र के प्रति प्रेम एवं योगदान के ही कारण आज विश्व के श्रेष्ठ राजनीतिज्ञों की श्रेणी में Sardar Patel को भी याद किया जाता है। विश्व राजनीति की मानचित्र में उनका अमिट स्थान है। Sardar Patel मन, वचन तथा कर्म से एक सच्चे देशभक्त थे। वे वर्ण भेद तथा वर्ग भेद के कट्टर विरोधी थे। अंतःकरण से निर्भीक थे। अपूर्व संगठन शक्ति एवं शीघ्र निर्णय लेने की क्षमता रखने वाले Sardar Patel आज भी युवा पीढ़ी के लिए प्रेरणा स्रोत हैं। कर्म और संघर्ष को वे जीवन का ही एक रूप समझते थे। भारत के देशभक्तों में एक अमूल्य रत्न Sardar Patel को भारत सरकार ने 1991 में भारत रत्न से सम्मानित किया। 15 दिसंबर 1950 को सरदार वल्लभ भाई पटेल यह लोक छोड़कर परलोक सिधार गए। आज Sardar Patel हमारे बीच नहीं है, लेकिन उन्हें हमेशा याद किया जाता रहेगा। 31 अक्टूबर उनकी जयंती पर अपनी भावांजलि के साथ शत शत नमन करते हैं। एक सूचना, Anita Sharma द्वारा ध्वनांकित आईएएस प्रीलियम से संबंधित स्टडी मटेरियल जैसे constitution, history, geography, science and GK topics पर डिटेल नोट की CD या DVD प्राप्त करने के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। इसके अलावा राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ तथा मध्य प्रदेश की जनरल नॉलेज से जुड़ी हुई CD भी प्राप्त करने के लिए आप हमें मेल कर सकते हैं। मेल आईडी है V O I C E F O R B L I N D अर्थात voice for blind at the rate of Gmail dot com. धन्यवाद। भारत के स्वतंत्रता संग्राम सेनानी एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म 31 अक्टूबर 1875 को हुआ था। वे वास्तव में भारतीय जनमानस अर्थात किसान की आत्मा थे। Sardar Patel बर्फ से ढके स्वतंत्रता आंदोलन में Sardar Patel का सबसे पहला और बड़ा योगदान खेड़ा संघर्ष में हुआ। गुजरात का खेड़ा खंड उन दिनों भयंकर सूखे की चपेट में था। किसानों ने अंग्रेज सरकार से भारी कर में छूट की मांग की। जब ये स्वीकार नहीं किया गया तो Sardar Patel ने किसानों का नेतृत्व किया। सोम भाई, नरसिंह भाई और विट्ठल भाई उनके अग्रज थे। उनकी शिक्षा मुख्यतः स्व अध्याय से हुई। लंदन जाकर उन्होंने बैरिस्ट्री की पढ़ाई की और वापस आकर अहमदाबाद में वकालत करने लगे। महात्मा गांधी के विचारों से प्रेरित होकर उन्होंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया और उन्हें कर न देने के लिए प्रेरित किया।
अंत में सरकार झुकी और उस वर्ष करों में राहत दी गई। ये Sardar Patel की पहली सफलता थी। बारदोली सत्याग्रह की ज़िम्मेदारी भी सरदार वल्लभ भाई पटेल को सौंपी गई थी। वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में इस आंदोलन का एक ज्वालामुखी थे। वे नवीन भारत के निर्माता थे। भारत की स्वतंत्रता संग्राम में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। Sardar Patel का जन्म नाडियाद, गुजरात में एक पाटीदार कृषक जमींदार परिवार में हुआ था। वे झवेर भाई पटेल एवं लदवा की चौथी संतान थे।